तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम सीखेंगे कैसे आप गेंदा को कटिंग से GROW कर सकते हो। अगर आपने गर्मियों के मौसम में इसके सीड्स लगाए थे तो आपके पौधे कुछ इस प्रकार से अभी हो गए। और अभी रेनी सीजन चल रहा है तो इसके जड़ें बहुत ही अच्छी तरीके से GROW हो गई होगी।
કાપ ચમ
तो आप इसको कटिंग से भी अभी लगा सकते हो। अगर आप इस वीडियो को गर्मी के मौसम में देख रहे हो या फिर सर्दी के मौसम में देख रहे हो तो आपको ऐसा बिल्कुल अच्छा इस यहाँ पर आपको मैं दिखाता हूँ, उस तरीके का रिज़ल्ट आपको नहीं दिखाई दे रहा होगा, ठीक है?
કાપ. આ બદલે હાથ લાય તારો.
आपके पौधे पर इस तरीके की जड़ें नहीं डेवलप हुई होगी।
આખા મન વીડિયો ફોકસ કર.
अभी बारिश का मौसम है, इसलिए अभी ऐसा मैं अभी वीडियो बना रहा हूँ, इस टाइम GROW हुई है।
હમ.
तो अभी मैं एक पौधे से चार पौधे बिल्कुल आसानी से GROW कर सकता हूँ। तो इसके लिए आप सभी को कुछ इस प्रकार से कटिंग को काटना है और ये देखो बिल्कुल हरी कटिंग होनी चाहिए। और अब इसको पत्थर की सहायता से मैं इसके मट्टी के अंदर थोड़ा सा दबाता हूँ और छेद कर देता हूँ। उसके बाद आप सभी को ये कटिंग इसके बीच में लगा देनी है और तकरीबन दो दिन में इसकी जड़ें नीचे से खुराक लेना शुरू कर देगी और ये आगे सर्वाइव भी करेगी। मरने के चांसेस नहीं होते हैं ये कटिंग को, क्योंकि अभी बारिश का मौसम चल रहा है और बारिश के मौसम में किसी भी कटिंग को आप बड़े ही आसानी से GROW भी कर सकते हो। गुलाब की कटिंग है तो आप नहीं कर सकते हो। तो चलिए दोस्तों, दो दिनों के बाद का रिज़ल्ट ये काफ़ी अच्छी तरीके से मिट्टी में, मिट्टी के साथ जॉइंट हो चुकी है और अब ये नीचे से खुराक लेना भी शुरुआत कर दी है। अभी बारिश हो रही है और अंधेरा भी है, बादल छाए हुए हैं तो मैंने मैंने फ्लैश लाइट को ऑन रखा है, ठीक है। ये देखो, ये डंडी को भी आपको लगा देना है, क्या पता आगे सर्वाइव भी करे। और ये पानी देखो आप। तो चलिए अब मैं यहाँ से पानी को निकाल देता हूँ, क्योंकि फिर तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। तो पसंद आई है तो लाइक करो, शेयर करो, अपने उन दोस्तों के साथ शेयर करो जो गार्डनिंग में इंटरेस्टेड है। और आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब तो कर ही दिया होगा, नहीं किया तो कर दीजिए और बेल आइकन को दबाना ज़रूरी है तो बेल आइकन को दबा दीजिए। जितने भी लोगों ने बेल आइकन को नहीं दबाया है वो दबा दीजिए। धन्यवाद।